जय माँ काली मित्रों, आपका हमारे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि सवारी वाले व्यक्ति को कैसा गुरु बनाना चाहिए। अपने आप में महत्वपूर्ण विषय है तो आप वीडियो को पूरा सुनिएगा। देखिए, जब भी किसी व्यक्ति को सवारी आती है, सवारी एक ऐसा विषय है जिसके बारे में हर कोई ज्ञान नहीं रखता है और सवारी का ज्ञान रखने वाले व्यक्ति बहुत कम होते हैं जिनको वास्तविक ज्ञान होता है सवारी का। बाकी अलग बात है, जिसको जो पता होता है वो वही बताता है। लेकिन यहाँ पर आकर के जिन बच्चों को नई नई सवारी आती है या कुछ बच्चे जिनको ये पता ही नहीं होता कि ये सवारी है क्या है, वो उसको भूत प्रेत मान लेते हैं, कोई कुछ मान लेता है, कोई देवी बताता है, कोई भूत प्रेत बताता है। तो यहाँ पर आकर के बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, तो उनको कोई रास्ता नहीं मिलता है। बहुत से बच्चे सालों सालों भटकते रहते हैं या फिर कहीं से उनको ये ज्ञान मिल जाता है कि सवारी वाले व्यक्ति को गुरु धारण करना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर आकर के बच्चों के लिए जो है एक गुरु की तलाश शुरू हो जाती है। वो गुरु को तलाशना शुरू कर देते हैं, लेकिन गुरु को तलाशना भी बहुत मुश्किल होता है। बहुत कहते हैं बहुत ही ये कठिन काम होता है गुरु की तलाश करना। तो वो अपने पहले आसपास देखते हैं कि हमारे आसपास कोई ऐसा व्यक्ति है क्या जिसको हम गुरु बना सकें। तो जब आसपास देखते हैं तो उन्हें आसपास मिल जाता है गुरु, यानी जो मंदिर के पुजारी होते हैं वो उनको गुरु के रूप में दिखाई देते हैं, या कोई संत होते हैं वो उनको गुरु के रूप में दिखाई देते हैं, कोई वैष्णव पद्धति से के संत होते हैं, वैष्णव होते हैं तो वो, या स्वामी जी होते हैं वो उनको वो गुरु दिखाई देते हैं। तो इस तरह से वो ऐसे ऐसे व्यक्तियों को अपने आसपास देखते हैं तो वहाँ जा कर के अपनी परेशानी बताते हैं कि ये ये परेशानी है और हमें आपको गुरु धारण करना है। चलिए, संत हो या पंडित हो, कोई भी हो, सब कृपालु होते हैं, दयालु होते हैं, तो वो बच्चे की स्थिति को देखकर अपनी कृपा करते हैं। संत होते हैं वो भी अपनी कृपा करते हैं, वैष्णव पद्धति को मानने वाले जो होते हैं वो भी अपनी कृपा करते हैं बच्चों के ऊपर। पंडित जी होते हैं वो भी ईश्वर के कहते हैं सेवादार होते हैं, वो भी कृपा करते हैं। यानी सब व्यक्ति अपनी तरफ से कृपा करते हैं, जो उनको ज्ञान होता है उसी ज्ञान से वो उस बच्चे को भी ज्ञान देते हैं। लेकिन बच्चा ज्ञान लेता है, लेकिन अब भी उसके मन में बहुत सारे ऐसे सवाल होते हैं जिसका उत्तर उन्हें नहीं मिलता है। जो उनकी परेशानी होती है उन परेशानियों का उनको हल नहीं मिलता है। तो यहाँ पर आके उन्हें ये लगता है कि शायद हमने सही गुरु धारण नहीं किया है, क्योंकि जो हमारे साथ दिक्कत है या जो हमारे प्रश्न हैं उनका तो हमें उत्तर मिल ही नहीं पा रहा है, या जो हमें मार्गदर्शन चाहिए इस क्षेत्र से संबंधित वो मार्गदर्शन हमें नहीं मिल पा रहा है। तो वहाँ पर जा कर के बच्चे फिर भ्रमित हो जाते हैं, वो फिर चिंतित हो जाते हैं कि हमने गुरु भी धारण कर लिया लेकिन उसके बाद भी हमें मार्ग नहीं दिख रहा है जो हमें चाहिए।
तो ऐसी परिस्थिति में आपको कैसा गुरु धारण करना चाहिए? अगर आपको सवारी आती है और सवारी आने के बाद में गुरु की बात आती है तो आपको ऐसे व्यक्ति को गुरु धारण करना चाहिए जो पहले से ही जिसको सवारी आती हो, जो सवारी का अच्छा ज्ञान रखता हो, जो जो शक्तियाँ होती हैं उसका अच्छा ज्ञान रखता हो, क्योंकि शक्तियाँ चलाने के लिए शक्तियों का विशेषज्ञ होना जरूरी है और जो शक्तियों का विशेषज्ञ होगा वही आपकी शक्ति को चला पाएगा, अन्यथा आपकी शक्ति को नहीं चला पाएगा। क्योंकि अगर हम पंडित जी की बात करें तो वो कर्मकांड का कार्य करते हैं, पूजा पद्धति का काम करते हैं, ज्योतिषीय कार्य करते हैं, लेकिन यहाँ पर कर्मकांड काम आता है एक अलग स्थिति में, ज्योतिष कोई काम नहीं आता। यहाँ पे काम आता है शक्तियों का ज्ञान कि किस प्रकार से शक्तियों को चलाया जाता है, किस प्रकार से शक्तियों को भोग प्रसाद दिया जाता है और शक्ति चलाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। तो इस तरह का ज्ञान, या सवारी के कौन से नियम होते हैं, कैसे सवारी को मेंटेन करना है, कैसे सवारी की ऊर्जा को बढ़ाना है, या आगे अगर सवारी आपको आगे का रास्ता दिखाती है या आपसे कुछ और अन्य कार्य कराना चाहती है जो एक सामान्य व्यक्ति से अलग का कार्य होता है, यानी गद्दी चौकी का कार्य आपसे करवाती है, तो उन सभी बातों के लिए आपको ऐसे व्यक्ति को अपना गुरु धारण करना होता है जो शक्तियों का विशेषज्ञ होता है। अगर आपके पास ऐसा व्यक्ति नहीं है और ऐसा गुरु नहीं है तो आप अपनी शक्तियों को ना ही ठीक से चला पाएंगे, ना ही उनके जो नियम है वो कर पाएंगे, और जो शक्तियों को समय समय पे भोग प्रसाद आदि लगता है वो आप नहीं दे पाएंगे, तो यहाँ पर फिर आप भटकना शुरू हो जाएंगे। तो हमेशा ये ध्यान रखें, सवारी वाले व्यक्ति को उसी को गुरु बनाना चाहिए जो शक्तियों को चलाना जानता हो, जो शक्तियों का विशेषज्ञ हो और वो अच्छी प्रकार से आपको ज्ञान दे, इस क्षेत्र का ज्ञान दे, आध्यात्म का ज्ञान दे, आपको आध्यात्मिक मार्ग पे आगे लेके जाए। देखिए, गुरु जो होता है, गुरु का यही अर्थ होता है कि वो आपको आध्यात्मिक मार्ग पे आगे लेके जाए, लेकिन आपका जो मार्ग है वो आध्यात्मिक तो है, लेकिन आध्यात्मिक होने के साथ साथ आपके साथ में ऊर्जाएं भी चल रही हैं। तो यहाँ पर आध्यात्मिक प्लस शक्तियों का जानकार, इस तरह का गुरु होना जरूरी होता है। और जो आध्यात्मिक और शक्तियों का जानकार होगा वो आपको बिल्कुल सही रास्ते पे लेके जाएगा, आपको आपके इष्ट देव से भी मिलाएगा और आपकी शक्तियों को भी ठीक प्रकार से चलाएगा और जो भी गलतियां हैं, त्रुटियां हैं, उसमें आपका पूरा पूरा सुधार करेगा और आपको सही मार्ग पे लेके जाएगा। और जहाँ तक सदगुरु की बात है तो सदगुरु जो होता है, सदगुरु भाग्य से मिलता है। हम बार बार यही कहते हैं कि सदगुरु का मिलना ही बहुत बड़ा भाग्य होता है। गुरु तो मिलते हैं लेकिन सदगुरु हर किसी को प्राप्त नहीं होता। जिसको सदगुरु प्राप्त हुआ तो उसका बेड़ा पार होता है।
तो इस तरीके से आपको गुरु धारण करना चाहिए। साथ ही आप ये भी ध्यान रखें, गुरु धारण करने के बाद में आप जिस प्रकार से अपने माता पिता की सेवा करते हैं, उसी प्रकार से आपको गुरु की सेवा भी करनी चाहिए। तन, मन, धन से हर प्रकार से गुरु की सेवा की जाती है और जो गुरु और शिष्य की पद्धति होती है, गुरु शिष्य पद्धति हो, होती है, जो ऋषि परंपरा होती है गुरु की और शिष्य की, उसमें किसी भी प्रकार की ऊंच नीच नहीं होती है। गुरु चाहे तो कुछ भी अपने शिष्य को दे सकता है, यानी वो कितना ज्ञान, शक्ति, ऊर्जा जो भी उसने एकत्रित किया है अपने जीवन में, अपने तप के माध्यम से, अपने गुरुओं के माध्यम से, वो शिष्य को दे सकता है। और शिष्य अपने गुरु की सेवा में अपना तन, मन, धन कुछ भी जो वो, जो उसके पास है, जिसमें वो सामर्थ्य है, वो दे सकता है। तो गुरु शिष्य परंपरा के अनुसार गुरु शिष्य के लिए कुछ भी कर सकता है, कोई सीमा नहीं है, और शिष्य गुरु के लिए कुछ भी कर सकता है, उसकी भी कोई सीमा नहीं होती। तो जिस प्रकार से द्रोणाचार्य जी ने एकलव्य से उनका अंगूठा ही गुरु दक्षिणा में मांग लिया था, जबकि एकलव्य जी ये जानते थे कि अगर मैंने ये अंगूठा दे दिया तो मैं कभी भी धनुष नहीं चला पाऊँगा और जो मेरा ये गुण है, टैलेंट है, ये ख़त्म हो जाएगा। लेकिन गुरु परंपरा के अनुसार उन्होंने गुरु दीक्षा देना ज़रूरी समझा और जो गुरु दीक्षा उन्होंने मांगी, उन्होंने वही गुरु दीक्षा अर्थात अपना अंगूठा काट करके द्रोणाचार्य जी को दे दिया। तो ये वास्तविक उदाहरण है गुरु शिष्य परंपरा का। इससे बड़ी त्याग, इससे बड़ा त्याग हम इस परंपरा में नहीं मानते हैं जो एकलव्य जी ने किया था। तो ये गुरु की महिमा होती है और ये एक शिष्य का कर्तव्य होता है। लेकिन यहाँ पर भी हम एक बात कहेंगे कि गुरु का कर्तव्य होता है कि वो अपने शिष्य को अपने से ऊपर लेके जाए, क्योंकि शिष्य जितना हमारा काबिल होगा, जितना उसका नाम गूंजेगा, उसके साथ साथ गुरु का नाम भी गूंजता है। तो मित्रों, ये थी जानकारी आप सभी के लिए। माँ भगवती से यही प्रार्थना करते हैं कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे, आप पे अपना पूर्ण आशीर्वाद बना के रखे। आपसे फिर मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।